नमस्कार, मैं हूं प्रवीण गौतम। घर की सरकार और घर का कानून समझते हुए जो Baba Ramdev पत्रकारों के पुराने बयान याद दिलाने पर धमकियां दिया करते थे कि मेरा क्या उखाड़ लोगे, डॉक्टरों का लगातार मजाक उड़ाते थे, एलोपैथी को बदनाम करते थे, ये मान लिया था कि मेरे खिलाफ कोई एक्शन नहीं हो सकता। वही Baba Ramdev तीसरी बार Supreme Court में माफी मांगने पहुंचे और तीसरी बार जब माफी मांगी तो Supreme Court ने क्या कहा, पूरी कहानी आपको बताते हैं। Supreme Court ने सबसे पहले सवाल किया कि आपने जो किया है कोर्ट के विरुद्ध किया है, क्या वो सही है? इसके बाद Baba Ramdev जवाब देते हैं कि जज साहिबा, मैं इतना कहना चाहता हूं कि जो भी हमसे भूल हुई है उसके लिए हम बिना शर्त माफी मांगते हैं। आगे Supreme Court कहता है कि आपने योग के लिए बहुत कुछ किया है, आपका सम्मान है, लेकिन जिस चीज का आप प्रचार कर रहे हैं, हमारी संस्कृति में कई ऐसी चीजें हैं, लोग सिर्फ एलोपैथी नहीं घरेलू पत्तियां भी इस्तेमाल कर रहे हैं, नानी के नुस्खे भी। आप अपनी पत्तियों के लिए दूसरों को यानी एलोपैथी को गलत क्यों बता रहे हैं? इसके जवाब में Baba Ramdev कहते हैं कि किसी को भी गलत बताने का हमारा कोई इरादा नहीं था। आयुर्वेद को रिसर्च बेस्ड एविडेंस के लिए तथ्य पर लाने के लिए पतंजलि ने कई प्रयास किए हैं, आगे भी इसके प्रति जागरूक रहूंगा। कार्य के उत्साह में ऐसा हो गया, आगे से नहीं होगा। यानी रामदेव कहते हैं कि उत्साह में ऐसा हो गया, जिस पर Supreme Court ने सुनाते हुए कहा कि आप इतने मासूम नहीं हैं, ऐसा लग नहीं रहा कि कोई हृदय परिवर्तन हुआ हो, अभी भी आप अपनी बात पर अड़े हैं। हम इस मामले को 23 अप्रैल को देखेंगे, आप दोनों उस दिन भी कोर्ट में हाजिर रहें, यानी रामदेव और बालकृष्ण को 23 अप्रैल को भी कोर्ट में हाजिर रहना है। जो Baba Ramdev कोर्ट में आने से बच रहे थे, वकील को भेजकर ही काम चला रहे थे, अब 3 बार Supreme Court आ चुके हैं और चौथी बार भी आना पड़ेगा। और पब्लिक अपोलॉजी का भी रामदेव के वकील ने दावा किया है कि हम पब्लिक में भी माफी मांगने को तैयार हैं, मीडिया के जरिए माफी मांगने को तैयार हैं। अब यह हालत हो गई है Baba Ramdev की, जिन पत्रकारों को धमकियां दिया करते थे कि मेरा क्या उखाड़ लोगे, आज उन पत्रकारों के सवालों से बच रहे हैं Baba Ramdev. जब बार-बार सवाल पूछा जाता है कि आखिरकार Supreme Court आपकी माफी को स्वीकार क्यों नहीं कर रहा। Supreme Court ने जिस तरह Baba Ramdev को कानून के नीचे लाया है, कानून का मतलब समझाया है, उसे लेकर आप क्या सोचते हैं? जबकि Baba Ramdev ने मान लिया था कि सरकार अपनी है तो कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। कमेंट बॉक्स पर अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो thanks के ऑप्शन का इस्तेमाल करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।